Welcome to AP tutorials dot com, myself Akash Padhiyar. आज हम ये वीडियो में पीएचपी में कोई ई कॉमर्स वेबसाइट की जो थीम होती है उसको कैसे इंटीग्रेट करेंगे वो देखेंगे। तो सबसे पहले आपको पता होगा कि वेबसाइट बनाने के लिए जो यूज़र साइड जो रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि अभी ये वीडियो में हम देखेंगे ई कॉमर्स वेबसाइट, मतलब कि ऑनलाइन शॉपिंग कार्ट जो वेबसाइट है, तो वहाँ पे पूरा एक लेआउट डिज़ाइन करना होता है। तो अभी लेआउट डिज़ाइनिंग करने का काम तो पीएचपी डेवलपर करते नहीं है, उसके लिए वेब डिज़ाइनर होते हैं कंपनी में। लेकिन if you are PHP developer और नोड जेएस डेवलपर और Angular developer, whatever developer you are, तो जो फ्रंट एंड में आपको जो थीम इंप्लीमेंट करनी है तो उसका कैसे इंप्लीमेंट करेंगे वो देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट्स है जहाँ से आप वेबसाइट में से टेम्पलेट डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि आप लिखो यहाँ पे online e commerce website templates, तो यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट्स अवेलेबल है, जैसे थीम फॉरेस्ट है, देन कलर लाइव है, मतलब यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन मेरी एक फेवरेट वेबसाइट है जहाँ पे अच्छे अच्छे टेम्पलेट मिल जाते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, W three layouts, W three layouts dot com. यहाँ पे आपको सारे टेम्पलेट्स मिलेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। और दूसरी एक वेबसाइट है जहाँ पे आपको अगर डिसेंट टेम्पलेट चाहिए, थीम फॉरेस्ट, यहाँ पे आप एच टी एम एल में जाके भी आप सर्च कर सकते हो ई कॉमर्स, या फिर एच टी एम एल पे पहले क्लिक कीजिए, उसके बाद जस्ट टाइप ई कॉमर्स, तो यहाँ पे भी थीम्स अवेलेबल है। यहाँ पे जो थीम्स अवेलेबल है वो पेड है, तो आप उसको बाय कर सकते हो। और अगर आपको बाय नहीं करना है तो आप यहाँ पे W three layouts dot com में जाके अपने कैटेगरी के हिसाब से देखो, यहाँ पे बहुत सारे टेम्पलेट्स अवेलेबल है, तो आप कैटेगरी में जाके ई कॉमर्स सिलेक्ट कर दीजिए। सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है e commerce online shopping, just click on that, so it will open various templates. तो यहाँ पे देखो बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं जिसका आप लाइव रिव्यू देख सकते हो। लेकिन यहाँ पे मैं देख रहा हूँ तो चलो ये ग्रोसरी जो वाली वेबसाइट है इसी को हम सेलेक्ट करते हैं, और यहाँ पे ग्रोसरी का टेम्पलेट दिया हुआ है। जो भी टेम्पलेट आप लेते हो उसके पहले एक बार डेमोस्ट्रेशन कर लीजिए कि आपको कैसा टेम्पलेट मिल रहा है। जैसे कि देखो यहाँ पे सब कैटेगरी का ड्रॉप डाउन दिया हुआ है, यहाँ पे भी एक मेगा मेनू है, ड्रॉप डाउन मेनू भी अवेलेबल है सिंपल सा। साइन अप साइनिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें साइनिंग का एक पॉपअप ओपन हो रहा है, साइन अप में भी पॉपअप है। सेकंड, यहाँ पे जो प्रोडक्ट्स है, तो प्रोडक्ट की अगर हम बात करते हैं तो देखो यहाँ पे सारी प्रोडक्ट्स दिख रही है। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट पे क्लिक करते हो, जैसे मैंने यहाँ पे क्विक व्यू किया तो उसकी सिंगल पेज दिखता है। अगर आप उसको ऐड टू कार्ट करते हो तो यहाँ पे कार्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। लेकिन ये जो कार्ट है वो जेक्वेरी के बेस पे है, तो मुझे जो रिक्वायरमेंट है वो थोड़ी डिफरेंट है। सिंपल से कार्ड आनी चाहिए जैसे नॉर्मल वेबसाइट में होती है वैसे ही। तो कोई बात नहीं, इसी को हम पूरा मॉडिफाई कर सकते हैं साइन अप साइनिंग के हिसाब से। तो फिलहाल तो हम ये वेबसाइट की जो लेआउट है इसको हम फाइनल करते हैं एंड डाउनलोड।
डाउनलोड के लिए यहाँ पे ये सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे करना है, लेकिन ये फ्री में भी अवेलेबल है। Just click on the free download templates, I agree. और यहाँ पे देखो, अगर आपको इसको फ्री में चाहिए तो इसको आप, अ, शेयर भी कर सकते हो। मैं यहाँ पे इसको डाउनलोड कर रहा हूँ डेस्कटॉप पे या फिर डाउनलोड्स में, सेव फाइल, और ये डाउनलोड हो गई। अगर डाउनलोड नहीं हो रहा है तो आप उसको Twitter में जाके ट्वीट कर दीजिए एक बार, या फिर Facebook में शेयर कर दीजिए, तो यहाँ पे डाउनलोड का टेम्पलेट जो है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे डाउनलोड हो गया सक्सेसफुली। विनजिप और विनरार दोनों में से हम किसी में भी जाके राइट क्लिक एंड एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो देखो यहाँ पे थीम एक्सट्रैक्ट हो गई। इसके अंदर सारी फाइल्स दी हुई है, बहुत सारी फाइल्स है यहाँ पे, J S file, images file, C S S, fonts etcetera. तो इसको अगर हम एक बार लोकल में चेक करते हैं तो ये देखो सिंगल का प्रोडक्ट का पेज है, इसको मैं बंद कर देता हूँ। यहाँ पे हम देखेंगे अबाउट अस का पेज दिया हुआ है, देन चेकआउट, कॉन्टैक्ट। ये एक्चुअली लोड ले रहा है, उसका एक रीज़न है, जो फॉन्ट्स है, जो फॉन्ट एक्चुअली यूआरएल में से लोड हो रहा है। अगर आप उसको टेस्ट करना चाहते हो तो इंस्पेक्ट एलिमेंट में जाइए, यहाँ पे कंसोल में आप देख सकते हो कोई एरर है कि नहीं, नेटवर्क में देख सकते हो। अभी एक्चुअली मुझे रिफ्रेश करना पड़ेगा इसको एक बार। तो यहाँ पे फॉन्ट फैमिली जो मिसिंग है तो इसलिए वो टाइम ले रहा है लोड होने में। चलो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं, अभी हम इसको स्किप करते हैं। तो देखो ये सिंगल पेज आ गया, यहाँ पे होम पेज भी आ गया मेरा वेबसाइट का। देन चेकआउट, देखो ये जो प्रोडक्ट का जो ऑप्शन दिया हुआ है कार्ट का, ये मुझे सही लग रहा है मेरी वेबसाइट के लिए। सेकंड जो है कॉन्टैक्ट अस, इसको हम साइन अप की तरह भी यूज़ कर सकते हैं अगर अपने को यूज़ करना है तो। तो अभी फिलहाल क्या करना है, ये लेआउट को पीएचपी में कैसे कन्वर्ट करना है, इसको इसको कैसे मास्टर लेआउट बनाना है। मास्टर लेआउट मतलब हर जगह मेनू कॉमन रहना चाहिए, फूटर कॉमन रहना चाहिए। तो थीम इंटीग्रेशन जिसको हम बोलेंगे तो वो चीज़ करेंगे। तो सबसे पहले एक नया प्रोजेक्ट बनाएंगे नेटबीन्स में, file, new project, PHP application. इसको मैं नाम देता हूँ, अ, ई कॉमर्स एंड फिनिश। तो ये मेरी यहाँ पे ए-, एक प्रोजेक्ट बन गया। इंडेक्स पेज को मैं डिलीट कर रहा हूँ। सबसे पहले मुझे क्या करना है, J S, images, font and C S S, ये चार फोल्डर है। कई बार थीम में सी एस एस बाहर भी होती है एज अ टेक्स्ट फाइल, तो ये सब चीज़ को कॉपी करके आप नेटबीन्स में पेस्ट कर दीजिए। ओके, देन अभी मुझे कौन-कौन से पेज की रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से हम पेज को यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले मेरा पेज बनेगा होम। तो होम के लिए मेरा जो लेआउट है वो कहाँ से फाइनल होगा, तो यहाँ पे होम नहीं दिया है, लेकिन इंडेक्स जो है उसी को हम होम बोलेंगे।
उसके बाद दूसरा पेज लेना है मुझे अबाउट, तीसरा पेज मुझे लेना है कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट का फॉर्म ये रहा। तो ये तीन पेज है जिसके लेआउट मुझे यहाँ पे अवेलेबल है। अगेन वो फॉन्ट नेट पे से लोड कर रहा है तो इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा। ओके, तो ये देखो ये होम पेज ओपन हो गया, साथ में ये about us and third one is a contact. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इंडेक्स जो पेज है उसको right click, notepad plus plus या विजुअल स्टूडियो कोड कोई भी एडिटर आप यूज़ कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हो करीबन 2300 लाइन का कोड है। इसको मुझे control A control C, index में जाके कंट्रोल ए कंट्रोल वी, नया पेज बनाएंगे फॉर अबाउट, उसके लिए भी about right click, notepad, control A control C. आप यहाँ पे देखोगे तो अबाउट अस में 1300 लाइन का कोड है, control A control V and contact के लिए right click, open with notepad plus plus. यहाँ पे आप देखोगे around 1333। So create one new page and name it contact and paste it. तो यहाँ पे ये तीनों फाइल मैंने बना दी। इसको हम एक बार टेस्ट कर लेते हैं क्रोम में जाके, right click, run file, yeah it's working fine. Then about, again it's working good, and contact, right click, definitely यहाँ पे सब कुछ हो गया। ये मेरा जो काम था वो ओके। और कौन से पेज की रिक्वायरमेंट है वो हम यहाँ से देखेंगे। तो जैसे कि प्रोडक्ट जो है, प्रोडक्ट में यहाँ पे दो ऑप्शन दिए हुए हैं, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट टू। तो यहाँ से मुझे फाइनलाइज करना पड़ेगा कि कौन सा प्रोडक्ट का लेआउट मुझे रखना है। उसके साथ सिंगल एंड सिंगल टू, मतलब प्रोडक्ट जो लिस्ट होता है उसके दो लेआउट है। सिंगल मतलब प्रोडक्ट पे हम जब क्लिक करते हैं तो उसकी डिटेल के दो लेआउट है। तो देखो यहाँ पे प्रोडक्ट का आप देख सकते हो लेआउट, ये लेआउट वन है, यहाँ पे देखते हैं लेआउट टू। मुझे यहाँ पे ऑलमोस्ट डिफरेंस, अ, आप देख सकते हो थोड़ा विड्थ में है डिफरेंस, और तो कुछ नहीं लग रहा है मुझे। तो ऊपर से भी एक बार देख लेते हैं। ओके, एक्चुअली सिर्फ एक डेमोन्स्ट्रेशन दिया है, बाकी ऑलमोस्ट सेम है। तो आप दोनों में से कोई भी लेआउट ले सकते हैं। एक बार हम फुटर भी देख लेते हैं, यहाँ पे फुटर कैसा है। ओके, ऑलमोस्ट 90% सब सेम है। ओके, चलो अभी डिटेल्स देखते हैं। सिंगल पेज, और ये भी एक सिंगल पेज है, ये दोनों सेम ही है, कुछ चेंज नहीं है। लेकिन कई टेम्पलेट में ऐसा होता है कि हर एक जगह पे अलग अलग लेआउट देते हैं वो लोग, डिफरेंट डिफरेंट लेआउट्स। तो अभी हमको क्या करना है, तो ये प्रोडक्ट का जो पेज है इसका जो नोटपैड में ओपन करेंगे या नोटपैड प्लस प्लस में, control A control C, right click, new PHP file, products listing dot PHP, control A control V. अगर मुझे डिटेल्स दिखानी है तो प्रोडक्ट डिटेल्स, डिटेल्स के लिए हम जाएंगे single dot H T M L. मतलब ऐसे क्या करना है आपको, जितने भी लेआउट्स हैं इसको आप एच टी एम एल में ओपन करके अपने पी एच पी के प्रोजेक्ट में हम डाल सकते हैं। तो ये हो गया, अबाउट अस हो गया, कॉन्टैक्ट अस हो गया, चेकआउट। तो ये जो चेकआउट का पेज है, मतलब जिसको हम कार्ट बोलेंगे, शॉपिंग कार्ट, जहाँ पे आप देख सकते हो कितनी प्रोडक्ट्स आपने अभी तक परचेस की हुई है। तो वो लेआउट यहाँ पे अभी ओपन हो रहा है फॉन्ट लोड होने के बाद। तब तक हम एक पेज बना देते हैं कार्ट करके, PHP file and name it cart. तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने नाम दिया है यहाँ पे थीम में चेकआउट, तो हम नाम दे देंगे इसको कार्ट। तो right click, notepad plus plus, control A, control C, control V. Okay, इसके अलावा I don't think और कोई पेज काम में आएगा। अगर आपको ये एफ ए क्यू भी रखना है, ये भी अच्छा दिया हुआ है, तो इसको भी हम ओपन कर लेते हैं नोटपैड में, control A control C, right click, new PHP file FAQ. Okay, इसके अलावा अभी कोई आ, ये टाइपोग्राफी देख लेते हैं, पेमेंट भी एक बार देख लेते हैं अगर कुछ काम का निकला इसमें से। ओके, इसके अलावा ओके डन। अभी मेन क्वेश्चन है ये सब अभी हम जो ले रहे हैं वो तो सिर्फ कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, लेकिन ये कॉपी पेस्ट में क्या है कि यहाँ पे ये सब स्टैटिक चीज लिखी हुई है, तो हमको तो पीएचपी में डेटाबेस कनेक्टिविटी करने के बाद इसको डायनामिक करना है। तो अभी जो हम कर रहे हैं that is a layout, यहाँ से वेबसाइट नहीं हो रही है रेडी, ये सिर्फ लेआउट रेडी हो रहा है। तो टाइपोग्राफी में देखो आपको ये सब दिया हुआ है कि अगर आपको इसका इस्तेमाल करना है तो आप इसके क्लास जो है यूज़ कर सकते हो, इसका कोड जो है आप उठा के अपने प्रोजेक्ट में भी डाल सकते हो डायरेक्टली। ओके, सो ये देखो पेमेंट का ऑप्शन दिया हुआ है कि अगर आपने चेकआउट करने के बाद आप यहाँ पे ये ऑप्शन दिखा सकते हो, नेट बैंकिंग का ऑप्शन है, कार्ड का ऑप्शन है, या फिर cash on delivery. And privacy policy में आप देख सकते हो पूरी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है क्या क्या ये लोग करते हैं। ओके, सो अभी सारे पेज को मैं बंद कर देता हूँ एच टी एम एल के, और now we focus on PHP part. मतलब मेरा पूरा लेआउट जो था वो यहाँ पे सब कुछ हो गया, लेकिन अभी यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है मैं आपको डिस्क्राइब करता हूँ यूजिंग पेंट। आपने भी देखा होगा कि जो वेबसाइट है ये स्ट्रक्चर है, वेबसाइट का स्ट्रक्चर ऐसा है कि ऊपर जो है दैट इज हेडर, उसके बाद जो है मेनू और इसके बाद है फुटर, और कई जगह पे साइड बार है और कई जगह पे साइड बार नहीं है। तो ये जो पार्ट है दैट इज हेडर, उसके बाद मेनू, उसके बाद फुटर। तो ये जो कोड है वो हर एक जगह लिखा हुआ है, मतलब हर एक पेज में हेडर का भी कोडिंग लिखा हुआ है, अबाउट मतलब फुटर का भी कोडिंग लिखा हुआ है एंड मेनू का भी कोडिंग लिखा है। मतलब one two three four five six seven, seven pages में ये जो पोर्शन है वन टू थ्री उसका कोडिंग रिपीट हो रहा है। तो अगर वो रिपीटेशन को हमको मिनिमाइज करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक अलग से फोल्डर क्रिएट करेंगे जिसका नाम हम देंगे थीम पार्ट, या फिर आपको कुछ भी देना आप दे सकते हो, theme part, include, blocks, divisions. तो वो फोल्डर के अंदर हम ये सारी फाइल के जो कोडिंग है उसको यहाँ से हम एक्सट्रैक्ट करके, मतलब यहाँ से उसको कट करके वो फाइल में पेस्ट कर देंगे। और जो हेडर डॉट पी एच पी है with the help of include और रिक्वायर फंक्शन इसको हम उसको कॉल कर देंगे। इसका बेनिफिट क्या होगा कि इन फ्यूचर अगर आपको हेडर में कुछ चेंज करना है तो आप एक जगह पे चेंज करोगे तो सारी जगह वो अपने आप रिफ्लेक्ट कर देगा। It's a kind of reference of your PHP file. तो लेट्स डू इट। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे आप देख सकते हो वेबसाइट में ये जो पोर्शन है ऊपर वाला वो कॉमन रहता है और नीचे जो फुटर वाला है वो भी कॉमन रहता है। तो ये जो हमको पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप जाते हैं हम इसको। तो home dot P H P में हम जाएंगे, एक बार रन करते हैं। रन करने के बाद हम चेक करेंगे ये कहाँ से आ रहा है कोडिंग। तो देखो ये सब एच टी एम एल की सी एस एस फाइल, उसको हम एज इट इज़ रखते हैं। अभी यहाँ पे रखेंगे हेडर, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हेडर लिखा हुआ है। इसको मैंने ब्लॉक को कट कर दिया। अगर इसको मैं कट करता हूँ तो देखो क्या होता है, control C, control C, control refresh. तो ऊपर का जो पोर्शन था वो निकल गया यहाँ से। तो थीम पार्ट यहाँ पे एक फोल्डर बनाएंगे, थीम पार्ट। यहाँ पे मैं नाम देता हूँ new P H P file header dot P H P, मतलब तो यहाँ पे इसको निकाल के हेडर का कोड पेस्ट कर देते हैं। एंड देन यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, P H P then include control space theme part header dot P H P. So include function क्या करेगा, ये जो फाइल है उसको वापस यहाँ पे कॉल करेगा। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो देखो यहाँ पे हेडर वापस आ गया। वैसे ही अगर मुझे मेनू करना है तो देखो यहाँ पे एक ऑप्शन है, ये मॉडल बॉक्स मतलब पॉपअप के लिए है। अगर इसको हम निकालते हैं, ये भी मॉडल बॉक्स है, इसको निकालने से यहाँ पे कोई बेनिफिट नहीं हो रहा है। एक बार वापस अंडू कर लेते हैं, देख लेते हैं एक बार। ओके, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम भी नहीं हो रही है और कोई बेनिफिट भी नहीं है ये कोड रखने से। लेकिन हाँ, वो पॉपअप जो था लॉगिन साइन अप का, वो यहाँ से आ रहा था, मतलब मुझे पॉपअप की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो मैं इसको क्या कर देता हूँ, डिलीट। तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, सिलेक्ट एंड सेव। ये भी पॉपअप है, उसको भी मैं delete, save and refresh. Okay, next जो कोड है वो है, आ, इसको मैं कमेंट करता हूँ, इसके बाद आपको मालूम पड़ेगा नेविगेशन। तो जो मेनू था वो पूरा निकल गया यहाँ से, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, थीम पार्ट मेनू, नाम दे देता हूँ top dash menu, paste, save. PHP हमको यहाँ पे कॉल करना पड़ेगा, include theme part top menu. देखो टॉप मेनू वापस आ गया। ओके, अब ये जो स्लाइडर है इसको तो हम चेंज नहीं कर सकते, इसको तो हमको एज इट इज रखना पड़ेगा क्योंकि ये सिर्फ होम पेज में अवेलेबल है। हमको ऐसी चीज़ कट करनी है जो हर एक पेज में कॉमन रहती है, स्लाइडर जो सिर्फ होम पेज पे ही दिखेंगे आपको। तो इसके अलावा आप देख सकते हो जो फूटर है, ये फूटर हर जगह कॉमन रहता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, now go to footer, it's very difficult to find. So एक काम कीजिए, यहाँ से कोई रैंडम कॉपी कर लीजिए, ट्रैक योर ऑर्डर. देखो हम सीधा फूटर पे आ गए। तो देखो ये फूटर टैग है, ये 300 लाइन का फूटर कोड है, साथ में ये कॉपीराइट भी है। तो ये 300 प्लस जो लाइन है उसको हम कट करेंगे, सेव एंड रिफ्रेश। तो अभी हम इसको देखेंगे तो देखो नीचे से पूरा फूटर निकल गया। तो इसको हम नाम दे देंगे थीम पार्ट में फूटर एंड पेस्ट इट। लेकिन ये जो ऊपर का जो ब्लॉक है फूटर टॉप, अगर इसको आपको कट करना है तो इसको 19 लाइंस को भी कट करके यहाँ पे फूटर में आप इसको पेस्ट कर दो। देखो ये जो मैं कर रहा हूँ इट्स अप टू यू, आपको कौन सी चीज़ निकालनी है कौन सी चीज़ रखनी है वो आप बाद में भी डिसाइड कर सकते हो। अभी सिर्फ मैं डिवीजन कर रहा हूँ जिससे आपका आधा काम ईजी हो जाएगा। थीम पार्ट फूटर, अगर आप रिफ्रेश करोगे तो देखो फूटर वापस आ जाएगा। अगर आप ऐसा चाहते हो कि मुझे ये ब्लॉक रखना ही नहीं है तो आप इसको डिलीट कर दो, ये नहीं रखना है तो उसको डिलीट कर दो। जो भी चीज़ आपको निकालनी है तो आप एच टी एम एल में इजीली निकाल सकते हो। मैंने सिर्फ क्या किया कि हेडर फूटर हर जगह कॉमन कर दिया। अभी एक ही पेज में हुआ है। प्रीवियसली हमने जब देखा था तो होम पेज में अराउंड 2300 लाइंस ऑफ कोड थी, अभी आप देख सकते हो सिर्फ 1200 हो गई है। और अभी क्या करना है, जैसे जैसे हम इसको हम आगे डायनामिक प्रोसेस करेंगे तो ये जो इतनी सारी प्रोडक्ट्स है वो निकाल के सिर्फ हमको एक लूप में घुमाना है, एक फॉर लूप, जिससे आपका ये भी कोड है वो भी अराउंड कम हो जाएगा। तो ये हुआ होम पेज के लिए। ये सेम चीज़ मुझे करनी है about us, cart, contact, FAQ, home page. तो यही चीज़ को मैं फटाफट मतलब थोड़ी फास्ट प्रोसेस में करता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो हेडर है, हेडर को मुझे क्या करना पड़ेगा, कट करना पड़ेगा। तो ये मॉडल बॉक्स हेडर को मैं ये पूरा निकाल देता हूँ। इंक्लूड पीएचपी इंक्लूड करना पड़ेगा, यहाँ पे थीम पार्ट एंड हेडर, इसको भी एक बार रन करता हूँ। अगर मैं इसको थोड़ा कमेंट करता हूँ तो ये देखो वापस निकाल के देखते हैं। ये थोड़ा स्पीड में करूँगा क्योंकि मुझे आपको दिखाना है कि हर एक पेज में ये करना पड़ेगा। मॉडल बॉक्स हमने पहले डिसाइड किया था, मॉडल बॉक्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ delete it. Okay, then top, top bar मतलब नेविगेशन, इसको हम निकाल देते हैं। यहाँ पे पीएचपी, फिर पीएचपी में मुझे क्या करना है, इंक्लूड, इंक्लूड, देन उसके बाद टॉप मेनू, रिफ्रेश। अगर मैं टॉप मेनू को कमेंट कर देता हूँ तो पूरा मेनू निकल गया, अगर अंडू करता हूँ तो वापस आ गया। उसके बाद फुटर, सेम चीज़ फुटर में हमने देखा था, फुटर करके एक टैग है, तो उसको मुझे क्या करना है, ये पूरा टैग जो है ये डिलीट कर देना है। PHP tag open, PHP tag start, include theme part, उसके बाद फुटर। ओके, यहाँ पे चेंज नहीं दिखेगा आपको, सिर्फ इतना ही है कि ये कोड लिखने से ये प्रॉपर वर्क हो रहा है। देखो आपने फुटर निकाल दिया, निकल गया, अंडू करेंगे, वापस फुटर आ गया, हो गया अबाउट अस में। यही चीज़ हमको करनी पड़ेगी, कार्ट में भी करनी पड़ेगी। तो कार्ट में जाके वापस हेडर निकाल देते हैं, मॉडल बॉक्स को साथ में डिलीट ही कर देते हैं क्योंकि मुझे पता है मॉडल बॉक्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। ये पूरा कोडिंग निकल गया। PHP file, PHP file वापस include, then theme part, header, उसके बाद मेनू के लिए टॉप निकालना है पूरा, इंक्लूड, देन उसके बाद थीम पार्ट, टॉप मेनू, ये पूरा आ गया। ओके, चलो अबाउट हो ये, सॉरी कार्ट, इसको एक बार हम रन करके देखते हैं। ओके, देन उसके बाद वापस फुटर, फुटर के हम लिखेंगे footer, footer, where is footer, okay, where is my tag, got it, footer, cut.
Done. Then next is contact. Contact में हेडर को हम कट करते हैं। Header, modal, modal two, modal three, select it, delete it, PHP tag open, PHP tag close, include, उसके बाद थीम पार्ट, उसके बाद हेडर, देन उसके बाद यहाँ पे ये जो टॉप मेनू है इसको भी मैं कट कर देता हूँ। PHP tag open, include, then theme part, top menu, बराबर। इसको हम रन करते हैं। देन टॉप मेनू आ गया मेरा। देन उसके बाद नेक्स्ट जो है फुटर करना है मुझे, तो फुटर के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, फुटर, फुटर को हम कट करेंगे यहाँ पे। ओके, फुटर भी हो गया cut, include theme part, footer and run it. Okay, footer हो गया। चलो कॉन्टैक्ट हो गया। उसके बाद एफ ए क्यू, तो एफ ए क्यू के लिए मुझे वापस हेडर को कट करना पड़ेगा, डिव क्लास, ये हो गया modal box, include theme part, header, उसके बाद टॉप। अभी ये लास्ट पेज है, क्योंकि हर एक जगह अगर मैं करने जाऊँगा तो ये वीडियो जो है बहुत लंबी हो जाएगी, तो आप समझ सकते हो कैसे इसमें काम करना है अभी। तो यहाँ पे भी footer, include theme part, footer, right click, run file. Okay, तो हर जगह आप ऐसा कर दो। अभी देखो बेनिफिट क्या है इसका, तो हेडर में अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रोसरी शॉप, यहाँ पे लोगो लिखा हुआ है, तो वो निकाल के मैं कुछ और लिख देता हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ एपी, एपी कार्ट। देखो एपी कार्ट शॉपी बाय आकाश, मतलब यहाँ पे ये जो ए है, कई बार ये लोगो, अ, इमेज भी होता है। देखो एपी कार्ट आकाश, तो ये भी कहाँ कहाँ रिफ्लेक्ट हो गया। अगर आप इसको अबाउट में भी देखोगे, कार्ट में भी देखोगे, उसके बाद होम पेज में भी देखोगे, तो हर जगह वो रिफ्लेक्ट हो गया। लेकिन प्रोडक्ट डिटेल्स में अभी आपको पुराना दिखेगा। क्यों? क्योंकि प्रोडक्ट डिटेल्स और प्रोडक्ट लिस्टिंग में अभी तक मैंने हेडर, मेनू और फुटर को, अ, कॉमन नहीं किया हुआ है। तो ये एक बेनिफिट हो गया कि अगर आप एक जगह पे रिफ्लेक्ट करते हो तो हर जगह रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर चेंज करना है, ये ऑप्शन चेंज करने हैं, तो ये सारे ऑप्शन जो है वो आप इजीली चेंज कर सकते हो।
तो ये आपको ऐसे ही पूरा लेआउट डिज़ाइन करना है। आप इसको नेविगेशन भी आप दे सकते हो, जैसे हेडर मेनू है तो हेडर मेनू में मुझे ऐसा करना है कि अगर मैं अबाउट अस पे क्लिक करता हूँ या होम पेज में तो वो नेविगेट होना चाहिए। तो उसके लिए टॉप मेनू में जाएंगे, टॉप मेनू में जाके हम लिखेंगे होम। तो वेयर इज होम, तो यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा home dot P H P about dot P H P. तो इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, देखिए about us home, home page, about us home page, मतलब ये नेविगेशन भी यहाँ पे चालू हो गया। अगर आपको ये पेजेस का ऑप्शन निकाल देना है, हाउस होल्ड का ऑप्शन निकाल देना है, तो आप यहाँ से इजीली, यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ पेजेस, तो ये जो ड्रॉप डाउन है उसको मुझे क्या करना है, डिलीट, सेव, रिफ्रेश। तो about us and home page दोनों में से ये पेजेस का ऑप्शन निकल गया। तो ये था एक सिंपल सा डेमोन्स्ट्रेशन कैसे यूआई को पूरा आप डिज़ाइन मतलब कॉपी कर सकते हो और अपने हिसाब से डिज़ाइनिंग भी चेंज कर सकते हो। जैसे मुझे ये कंटेंट चेंज करना है तो वो तो आप नॉर्मली एच टी एम एल में जाके यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो। तो हमने ये वीडियो में देखा कोई भी H T M L e commerce को टेम्पलेट को कैसे हम डाउनलोड करके अपने पी एच पी प्रोजेक्ट में इंटीग्रेट कर सकते हैं और एक पूरा लेआउट जो है डिफाइन कर सकते हैं, हेडर, फुटर, साइड बार और जो भी रिक्वायरमेंट उस हिसाब से हम पेज भी कॉपी कर सकते हैं। तो ऐसे ही आपको आगे अपने कोई भी प्रोजेक्ट के लिए, अगर आप ई कॉमर्स कर रहे हो या फिर कोई भी ऑनलाइन बुकिंग के लिए बना रहे हो या फिर एक्स वाई जेड प्रोजेक्ट अगर आप बना रहे हो, तो आप यही चीज़ को फॉलो करके पूरा एक लेआउट डिज़ाइन कर सकते हो। For more information you can contact me on following details. My myself Akash Padhiyar. Thanks for watching this video. Thank you.